हेलो दोस्तों, My Own Tech Guide में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने फ्लिपकार्ट में कोई प्रीपेड ऑर्डर किया है और आपने उस ऑर्डर को कैंसिल कर दिया है और आपका रिफंड आपके bank में नहीं आया है, तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए, आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, ऐसा बहुत सारे लोगों के साथ होता है कि उनका रिफंड ही नहीं मिलता है। और दोस्तों, यहाँ पे अगर आप उस ऑर्डर में जाएंगे तो आपको यहाँ पे रिफंड कंप्लीटेड दिखाई देगा। जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैंने एक ऑर्डर किया है और यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं रिफंड कंप्लीटेड, और यहाँ पे लिखा है ये अट्ठाईस तारीख को रिफंड कंप्लीटेड आ गया था और इसमें लिखा है कि ये रिफंड होने में दस मार्च तक का टाइम लगेगा, यानी अट्ठाईस फरवरी को ऑर्डर कैंसिल किया गया और यहाँ पे दस मार्च को रिफंड करने के लिए फ़ोनपे वॉलेट में आने के लिए बोला गया है। और उसके बाद लिखा है PhonePe wallet refunds will take seven business days. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि उसके बाद भी सेवन डेज इसमें लिखा गया है, तो यानी सत्रह दिन हो गया इसी में और अट्ठाईस फरवरी को मान लीजिए आपका रिफंड आया है। तो दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये मेरा छोटा अमाउंट था और यहाँ पे जो ऑर्डर है वो शिपेड नहीं हुआ था, मैंने उसी दिन कैंसिल कर दिया था। तो यहाँ पे मेरा रिफंड तुरंत ही आ गया था और इसमें कोई इशू नहीं हुआ। लेकिन दोस्तों, जिसका बड़ा अमाउंट होता है, दस हज़ार होता है, बीस हज़ार होता है, किसी किसी का लैपटॉप भी मंगाते हैं, पचास हज़ार तक का पेमेंट कर देते हैं और उनका फंस जाता है। तो दोस्तों, अगर आप कस्टमर केयर से बात करेंगे तो वो एक ही चीज़ बोलेंगे कि आपका रिफंड कर दिया गया है और यहाँ पे ये रिफंड कंप्लीटेड दिखाई देता है। तो उनका यही जवाब होगा कि सेलर ने आपका रिफंड कर दिया है और इसमें एक डेट रहती है, उस डेट के अंदर आपको वो रिफंड मिल जाना चाहिए। तो दोस्तों, अगर आपका बड़ा अमाउंट है तो उसमें थोड़ा टाइम ज़रूर लगेगा, तो आपको थोड़ा वेट करना चाहिए। और संडे सैटरडे को bank की छुट्टी होती है तो उस दिन आपका रिफंड नहीं आएगा। और दोस्तों, अगर मान लीजिए आपका ऑर्डर सीपेड हो चुका है तो उसमें थोड़ा और टाइम लगेगा, क्योंकि आपका जो ऑर्डर है वो तो वापस होके जाएगा और सेलर के पास जाएगा, उसके बाद ही आपका रिफंड मिलेगा, भले यहाँ से आपका रिफंड कंप्लीटेड दिखाई दे। दोस्तों, यहाँ पे मेरा रिफंड मिल चुका था, फिर भी मैंने कस्टमर केयर से बात किया तो उन्हें कुछ पता नहीं होता है। उन्होंने बोला आपका रिफंड जो है दस मार्च तक में आ जाएगा, जबकि मेरा रिफंड आ चुका है। दोस्तों, यहाँ पे जो कस्टमर केयर होते हैं उनको सिर्फ ये पता होता है कि किस डेट जो आप देख रहे हैं वही उनको भी पता होता है, उनके पास वैसे कोई जानकारी नहीं होती है। तो वहाँ पे आप उनसे कंप्लेन रजिस्टर करवाइए। जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैंने इस ऑर्डर के लिए कंप्लेन भी रजिस्टर किया है।
तो दोस्तों, अगर आपका रिफंड नहीं आ रहा है तो आप कस्टमर केयर से बात करके और कंप्लेन रजिस्टर कीजिए और दोस्तों आपका रिफंड ज़रूर आएगा। दोस्तों, मेरे पास जितना भी ऑर्डर हुआ और इस प्रकार के केस हुए उसमें मेरा सभी का पैसा आ गया है और किसी भी प्रोडक्ट का मेरा पैसा कभी नहीं फंसा। तो आपका भी रिफंड आएगा, आपको थोड़ा वेट करना चाहिए और जो भी डेट दिया गया है उस डेट तक आप इंतज़ार कीजिए और कस्टमर केयर से भी बात करते रहिए तो आपका रिफंड ज़रूर मिल जाएगा। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।